लड़की मुझे कल रात सपने में मिली।
sanjeev kumar क्यों कहते थे कि वो कभी अपना बुढ़ापा नहीं देख पाएंगे?
हैंगर पे टंगे हुए मिलने चाहिए वरना
और किस लड़की के चक्कर में राजेश खन्ना ने sanjeev kumar को मारा था जोरदार थप्पड़,
आज तुमने मेरे मुंह पे थप्पड़ मारा।
जिसके बारे में बात करने से भी सब कतराते थे।
मौत तुम्हारे सर पर खेल रही है कालिया।
किस बात के लिए sanjeev kumar ने बहन के लिए खाए थे थप्पड़?
वो भी बड़ा है बावला तुझको जो पाके छोड़।
और कैसे sanjeev kumar को पता था कि वो लंबा नहीं जी पाएंगे,
ओ साथी चल
मुझे लेके साथ चल।
इसलिए छोटी उम्र में ही निभा डाले उम्र से बड़े किरदार।
नंगा देखा आपने?
छी, नंगा नहीं कहते।
ताउम्र प्यार के लिए क्यों तरसते रहे sanjeev kumar?
के लिए रजामंद कर।
और वीडियो के अंत में आपको बताएंगे कि कैसे साधु ने कर दिया sanjeev kumar का कत्ल।
जिए तो क्या जिए।
है अभी बहुत से किस्से, तो चलिए शुरू करते हैं sanjeev kumar के जीवन के वो किस्से जिन्हें बहुत कम लोग को पता है, आदेश सिंह राठौर के साथ।
रेशमी जुल्फे लहराने दे।
हिंदी सिनेमा के महान कलाकारों में शुमार रहे sanjeev kumar 70 के दशक के टॉप स्टार्स में शुमार रहे। वो उस वक्त बाकी हीरो से भी ज्यादा मेहनताना पाते थे। वो एक हरफन मौला स्टार थे। 9 जुलाई 1938 के दिन गुजरात के सूरत में जन्मे sanjeev kumar ने बचपन से ही कलाकार बनने का सपना देखा था। दरअसल वैसे तो वो गुजराती परिवार से ताल्लुक रखते थे, लेकिन संजीव के जन्म के 7 साल बाद उनका पूरा परिवार मुंबई में बस गया। sanjeev kumar का पूरा नाम Harihar Jethalal Jariwala था। उन्हें करीब से जानने वाले लोग हरि भाई भी कहकर बुलाया करते थे। गुजरात के एक जैन परिवार में जन्मे sanjeev kumar आज अगर जिंदा होते तो वो अपनी जिंदगी के 84वें पड़ाव पर होते। sanjeev kumar के परिवार में जरदोजी का काम किया जाता था, यानी कपड़ों पर जरी वाली कढ़ाई, और sanjeev kumar भी अपने भाइयों के साथ मिलकर ये काम किया करते थे। इस काम को करते करते sanjeev kumar को एक्टिंग का बुखार चढ़ा। इसी शौक के बदौलत अपने पारिवारिक काम को वो छोड़कर रंगमंच की दुनिया में जुड़ गए। फिर बॉलीवुड की उन गलियों में पहुंच गए जहां की चमक धमक की पूरी दुनिया ही दीवानी थी। आपको जानकर हैरानी होगी कि शुरुआत में sanjeev kumar केवल पर्दे को खींचने का काम करते थे। इसके बाद धीरे-धीरे उनका एक्टिंग से लगाव देखकर उन्हें छोटे-मोटे किरदार मिलने लगे। अभिनय का कीड़ा उन पर ऐसे ही नहीं चढ़ा था, वो अंदर तक इस कदर फैल चुका था कि उनकी एक्टिंग का लोग लोहा मानने लगे थे और थिएटरों में लीड रोल में नजर आने लगे। इसके बाद संजीव ने एक्टर बनने की धुन पाल ली और थिएटर करने लगे। इसके बाद उन्होंने 1960 में फिल्म हम हिंदुस्तानी से रुपहले पर्दे पर कदम रखा और हर तरफ छा गए।
वो खुद को किसी भी रूप रंग या किरदार में इतनी आसानी से ढाल लेते थे कि कभी एहसास ही नहीं होता था कि वो एक्टिंग कर रहे हैं। अपने एक्टिंग और सादगी से लाखों लोगों के दिल जीतने वाले sanjeev kumar असल ज़िंदगी में किसी पर अपना दिल हार बैठे थे। वो शख्स कोई और नहीं बल्कि तमाम दिलों की ड्रीम गर्ल यानी हेमा मालिनी थी। फ़िल्म सीता और गीता की शूटिंग के दौरान sanjeev kumar को पहले नज़र में ही हेमा मालिनी से मोहब्बत हो गई थी। वो हेमा मालिनी का हाथ मांगने के लिए उनके घर भी गए थे, लेकिन अभिनेत्री की मां ने अपनी बिरादरी का हवाला देकर रिश्ते से इनकार कर दिया। इससे sanjeev kumar इस कदर टूटे कि उन्होंने ताउम्र शादी नहीं करने का फैसला ले लिया और खुद पर जान लुटाने वाली सुलक्षणा पंडित के प्यार को भी ठुकरा दिया।
घर में कोई है?
क्यों? हम कोई नहीं?
जिन्होंने रोमांटिक से लेकर थ्रिलर फ़िल्में तक की, दो फ़िल्मों के लिए उन्होंने नेशनल अवार्ड तक जीते, सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब sanjeev kumar को फ़िल्में मिलना बंद हो गई। इस वजह से वो डिप्रेशन में चले गए। लेकिन जब 6 नवंबर उन्नीस सौ पचासी में sanjeev kumar ने इस दुनिया को अलविदा कहा तो उनकी 10 से भी ज़्यादा फ़िल्में रिलीज़ हुई थी, जिनमें से कुछ हिट रहीं। फ़िल्मों में आने से पहले sanjeev kumar का नाम हरिहर जरीवाला था, जो कि हमने आपको पहले बताया, जो कि संजीव के पिता भगवान श्री कृष्ण के भक्त थे तो उन्होंने बेटे का नाम हरिहर जरीवाला रख दिया। लेकिन फ़िल्मों में आने के बाद वो sanjeev kumar बन गए, सबके दिलों पर राज करने लगे। sanjeev kumar ने खिलौना, अंगूर, शोले, दस्तक और कोशिश जैसी फ़िल्में की, पर क्या पता था कि बुरा वक्त sanjeev kumar को घेर लेगा। जब फ़िल्में मिलना बंद हुई तो sanjeev kumar डिप्रेशन में आ गए। करीब 1978 के आसपास उन्हें हार्ट अटैक आया, जिसके बाद उनकी हार्ट सर्जरी करनी पड़ी थी। sanjeev kumar आखिरी दिनों में एकदम तनहा हो गए थे। आपको जानकर हैरानी होगी कि उनके परिवार में सभी पुरुषों की मौत 50 साल की उम्र से पहले हो जाती थी। sanjeev kumar के साथ भी यही हुआ। उनकी मौत सैंतालीस साल की उम्र में हो गई थी। इससे पहले उनके दादा और पिता की भी मौत 50 साल की उम्र से पहले हो गई। sanjeev kumar के भतीजे उदय जरीवाला ने एक इंटरव्यू में इसकी वजह बताई। साथ ही ये भी बताया कि चाचा sanjeev kumar का आखिरी वक्त कैसा रहा। उदय जरीवाला से जब ये पूछा गया कि क्या सच है कि उनके परिवार में सभी पुरुषों की मौत 50 साल की उम्र से पहले हो जाती है, तो उन्होंने इसे सच बताया। उदय जरीवाला ने कहा कि पिछले कुछ समय से ऐसा ही हो रहा था। दादा और sanjeev kumar के अलावा उनके पिता की भी जान सैंतालीस और पचास साल की उम्र में हो गई थी। उदय जरीवाला ने आगे कहा कि पर अब ऐसा नहीं है क्योंकि वो पचास साल से अधिक के हो गए हैं, लेकिन खुद उदय भी नहीं समझ पाए कि आखिर उनके घर में बाकी पुरुषों के साथ ऐसा क्यों हुआ, वो पचास साल की उम्र से पहले ही क्यों चल बसे। sanjeev kumar का 6 नवंबर उन्नीस सौ पचासी में निधन हो गया था। हार्ट अटैक आने के बाद sanjeev kumar की सेहत को लेकर और एहतियात बढ़ती जाने लगी थी। उदय जरीवाला ने बताया कि sanjeev kumar के कमरे में हर किसी को जाने की इजाजत नहीं थी। उनके कमरे में घंटी लगाई गई थी। एक्टर जब घंटी बजाते तो तभी कोई अंदर जा सकता था। sanjeev kumar के कमरे में अगर किसी को जाने की इजाज़त थी तो पूरी एहतियात और परहेज के साथ sanjeev kumar ने पाँच साल निकाल दिए थे और उन्होंने फिल्मों की शूटिंग भी शुरू कर दी थी। लेकिन पाँच नवंबर उन्नीस सौ पचासी को सब बदल गया। उस दिन वो फिल्म कत्ल की शूटिंग और फिर डबिंग का काम करने के बाद रात को पार्टी में चले गए और फिर वहां से प्रोड्यूसर नारी सिप्पी की बेटी के घर खाने पर चले गए और फिर दूसरे दिन उनका देहांत हो गया। कहने वाले तो यहां तक कहते हैं कि sanjeev kumar के परिवार को एक साधु ने सदियों पहले एक श्राप दिया था। उसके तहत sanjeev kumar के परिवार का कोई भी पुरुष पचास साल से ऊपर नहीं जिएगा, ये श्राप दिया गया था और हुआ भी वैसा ही। संजीव के पिता और दादा की जान भी ऐसे ही चली गई पचास साल से पहले और इसके बाद उनके भाई भी ऐसे ही दुनिया को उन्होंने अलविदा कह दिया और खुद sanjeev kumar की जान भी पहले ही चली गई और सैंतालीस साल की उम्र में उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। और इसीलिए उनके फैन कहते हैं कि उनका कत्ल करने वाला अगर कोई है तो वो साधु है जिसने ये श्राप दिया था। दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। बहुत बहुत शुक्रिया।
दूर मुझसे पास आ।